नमस्कार दोस्तो आशा करता हूँ आप सब ठीक होंगे मेरा नाम है देव सागर आज हम जानेगे अमिताब बचन लाइफ स्टोरी बायोग्रिपी बने रहे विडियो के लास्ट तक दोस्तो बॉलिवूड इंडस्ट्री में कितने ही स्टार आये और चले गए लेकिन सुपर स्टार अमिताब बचन ने फिल्मों के जरिये जो दुनिया बर में अपने इमेज बनाई है उसके आस पास भी कोई पनुचा नहीं पाया है यह वह शक्सियत है जिन्हें उनके नाम सरवादिक सर्वश्रिष्ट अभिनेता फिल्म फेयर अवर्ड का रेकॉर्ड है संघर्ष के दौरान अमिताब ने कई राते मुंबई के मरीन ड्राइब के पास रखी बैंच पर बिताए है वे आज भी उन जगा के आस पास जाकर काफी भावुक हो जाते हैं अमिताब बच्चन के करिया में बहुत उतार चड़ावाए और आज वो जितने सफल है किसी दौर में वो उतने ही असफल हुए थे फिल्म जंजीर से पहले उनकी लगभग 12 फिल्में फ्लॉप हुई थी मगर उन्होंने कभी भी हिम्मत नहीं आ रही अमिताब बच्चन ने अपनी वाइफ जया बच्चन से पहली बार फिल्म एन टेलिविजन इंस्टीटूट पुने में मिले थे फिर उनकी मुलाकातों का सिलसिला लगातार जारी रहा और फिल्म गुर्डी से उनका तालमेल होने लगा था अगर आप अमिताब बच्चन के फैन है तो चैनल जरूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें हम आपको ये से ही और वीडियो लाते रहेंगे अमिताब और जया ने लगभग 30 फिल्मों में एक साथ काम किया है इन दोनों को रोमैंस करते हुए पहली बार नादिरा ने देखा था इन दोनों की आखरी कपल फिल्म कभी खुशी कभी गम है अमिताब बच्चन अपने बच्चों के साथ बहुत ही मजा किया व्यवहार में रहते है वो अपने प्रोफेशनल लाइफ में अपने हर एक काम को बिल्कूल परफेक्शन के साथ करते है अमिताब बच्चन पहले ऐसे एशियन है जिनका वैक स्टैचू लंदन के तुसाद म्यूजियम में लगाया गया है अमिताब बच्चन की आदाश्ट इतनी तेज है कि वो अपने संबंधियों में किसी का भी जन्म दिवस एनिवसरी कभी नहीं भूलते है आपको जानकर हैरानी होगी अमिताब बच्चन को घड़ी और पे निकर्टे करने का काफी शौक है वो फोटोग्राफी के भी काफी शौकीन है अमिताब बच्चन को जिन एक्टर और एक्ट्रेस का काम बहुत पसंद आता है वो उन्हें चित्थी लिखकर उन्हें प्रोतसाहन प्रदान करते हैं क्योंकि वो लोगों की अच्छे काम के लिए तारीफ करना बखू भी जानते हैं वेबसाइट के अनुसार अमिताब बच्चन की नेट वत लगभग 400 मिलियन डॉलर के आस पास है अमिताब बच्चन और जया बच्चन एक कपल ही नहीं बलकि उन्होंने एक साथ मिलकर 30 फिल्मों में एक साथ काम करा है अमिताब बच्चन ऐसे पहले एक्टर है जिन्हें सबसे पहले एक्टिंग के रूप में एक रूपया करोड रूपे फीज दी गई थी इसी से उन्हें हिंदी सिनिमा में सबसे महंगा सितारा बना लिया था दोस्तों आशा करता हूँ आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया है तो अपने दोस्तों और अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर शेयर करें और लोगों को भी इसकी जानकरी दे और चैनल सब्सक्राइब कर लेना नए वीडियो की जानकरी आपको मिलती रहे थैंक यू